क्या योगिता रहनी चाहिए, आयू क्या रहेगी, कैसे चैन प्रक्रिया होगी, सारी डेटेल इन्फॉर्मिशन इस वीडियो में आप लोगों को मिलने वाली है दिल्ली सबॉर्डिनेट सर्विस सेलेक्शन वोड गौर्मेंट ओफ एन्फिटी ओफ डेली के अंतरगत ये वैकेंसी आई है, सब ही राज्य यहां पर फॉर्म फिल कर सकते हैं, तो यहां टीचिंग और नौन टीचिंग पोस्ट के लिए वैकेंसी है, 863 वैकेंसी रहेगी, सरकारी पर्मानेंट वैकेंसी आई है, तो अगर हम देखते हैं, इसकी मेन वेबसाइट दिल्ली सबॉर्डिनेट सर्विस सेलेक्शन वोड गौर्मेंट ओफ एन्सिटी ओफ डेली, तो यहां पर नीचे आप देखेंगे, आप लोगों को होम पेज पर ही जो है वैकेंसी का नोटिफिकेशन नजर आजाएगा सबसे उपर, तो 17 नवंबर 2023 को जारी कर दिया गया, वैकेंसी नोटिस अड़िसमेंट नमर 3 ओबलिक 23, इसे आप याद रखेंगे, तो अभी जो है बहुत द्यान से सुनिएगा, अन्तों तक वीडियो को बने रहें, जिसमें भी आप ल आप लोग देखा करें, ताकि आप लोग डारेक्ट जो है, में वैकेंसी नोटिस अड़िसमेंट नमर 3 ओबलिक 23 है, सबसे पहले यहाँ पर नौन टीचिंग पदों पर वैकेंसी कितनी है, ये बताई गई है, 863 पद है, सरकारी पर्मानेंट वैकेंसी है, मैं हमेशा जो है जो भी वैकेंसी होती है, तो लिंक आप लोगों को में वैकेंसी का जरूर शेयर करती हूँ, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है, आप लोग देखा करें, ताकि आप लोग डारेक्ट जो है में वैकेंसी पर पहुंच सकें, जिस भी डिपार्टमेंट क तो यह सारी चीज़े में आप लोगों को बता चुकी हूँ, रेगूलर बेसिस पर यह वेकैंसी है, पर्मानेट वेकैंसी है, ठीके, अभी जो है डेटेल में यहाँ आप लोगों को दिखाई देगा, तो पहले नॉन टीचिंग पदों पर डेटेल में जो है जानकारी दी पहले बात करते हैं, तot यहां पर special education teacher के लिए graduation के साथ में बीडट जाहिए special education में, या फिर paired with two year diploma in special education, या post graduate professional diploma in special education, साथ में जो है यहां seatater paper to class 6-8 तक का पास होना चाहिए, paid scale के अगर हम बात करें तो 44,900 basic पे रहेगी है, और एक लाख ब्यालिस हजार चार सो तक यानि डेवल सैवन के अकॉर्डिंग आप लोगों को यहां पर सैलरी दी जाएगी एज जो है यहां पर 30 साल कही गई है special education teacher के लिए वाकि एज relaxation जो है यहां पर दिया गया है उसे भी हम देखेंगे computer lab या IT assistant के लिए number of vacancy 22 है यहां पर essential qualification चाहिए 12 आपका होना चाहिए complete A level from DOIC या फिर इसके समकक्ष योगिता आपकी होनी चाहिए speed जो है आपकी 8000 की depression पर आर प्रति घंटा मागी गई है यहां पर pay scale के अगर हम बात करें तो 29200 से लेकर 92300 तक आपकी salary रहने वाली है age यहां पर कही गई है 27 साल next 10th pass candidate के लिए level 80 attendant की vacancy है डेली जल बोड में तो DSSB की तरफ से जो है अलग अलग department की यह vacancy है यहां पर number of post है 37 केवल मागा गया है 10th 10th pass होनी चाहिए pay scale जो है 18000 से लेकर 56900 रहेगा उम्र यहां पर रहने वाली है 18 से लेकर 27 साल age relaxation जो की हम देखेंगे नीचे ही जो है हमें यह चीज दिखाई देगी next जो है matron की vacancy जो की female candidate के लिए reserve है कुल 62 यहां पर vacancy निकाली गई है 12th pass होना चाहिए height 157 और physical standard जो है बिलकुल fit जो है आप लोगों का यहां पर जो eyes वगर है 6 by 6 मांगा गया है ठीक है बाकी जो है आप लोगों और भी देख लेंगे age limit जो 18 से 27 साल है और यहां पर pay scale 21,700 से 79,100 matron के लिए है male candidate जो है wider के लिए pom fill कर पाएंगे यहां पर total जो है यहां पर 271 vacancy निकाली गई है जिसमें unreserved 164 है 21 OBC की है SC की 18 है SD की 26 है और EWS की है 42 तो यहां पर qualification कहा है 12 height 170 मांगी गई है ठीक है इसके अलावा जो है medical standard जो है बिल्कुल fit जो है आपका होना जरूरी है ठीक है और भी चीज़ें जो की आप देख लेंगे advertisement का जो link है मैं आप लोगों को share कर दूँगी वीडियो के नीचे age limit 18 से 27 है और यहां पर warder के लिए 21,700 से 79,100 जो है pay scale रहेगी जैसे matron की थी next जो है यहां पर senior scientific assistant chemistry के लिए post graduate degree chemistry या pharmacy या bio chemistry मैं होना चाहिए एक साल का जो है यहां अनुभव ही मांगा गया है salary जो है 35,400 basic पे रहेगी 30 साल यहां पर उम्र कही गई है eligibility criteria जो है मैंने आप लोगों को बता दिया जितनी teaching post है इसके लावर non teaching post के लिए मैं आप लोगों को link share कर दूँगी जिससे कि आप लोग non teaching staff के लिए अगर apply करना चाहते हैं तो आप अच्छे से देख सके यहां पर जो है किसी भी राज्य के candidate जो है apply कर सकते हैं यदि age education qualification सारी जी ने जो भी मांगी गई है उसे fulfill करते हैं last date बीस बारा दोजार तेज application fees की अगर हम बात करें तो 100 पे fees है woman candidate की कोई fees नहीं है SC, ST, PWD की ex-servicemen category की कोई fees नहीं है यानि मात्र 100 पे fees है general OBC की chain कैसे होगा तो exam रहेगा आप लोगों का one tier general का paper रहेगा उसके बाद जो है technical part का रहेगा ठीक है next teaching का रहेगा यहां पर तो यह भी 200 marks का रहेगा यानि 200 marks का ही जो है technical और non-technical staff के लिए exam रहेगा तो यहां पर MCQs type के question रहेंगे आप लोगों के general में जो paper सभी के लिए समान होगा general awareness के question होगे general intelligence reasoning के होगे Hindi English के होगे mathematics के होगे ठीक है तो यह सारी चीज़े जो है complete syllabus जो की main website पर ही आप लोगों को मिलेगा negative marking यहां पर रहेगी अभी age relaxation जो है आप देख लें यहां पर SCST group B और C के लिए ठीक है तो यह आप देख लें उपर मैंने आपको दिखाया था group B और C की अलग-अलग post है तो SCST पान साल की चूट है OBC 3 साल की चूट है PWD 10 साल की चूट है सामान ने उसके लावा अगर SCST में है PWD तो 15 साल की है OBC में है तो 13 साल की है इसके लावा विडो डाइवोस्ट वोमेन ठीक है इनके लिए जो है group C की post में है छूट 35 year up to 40 year है SCST के लिए और OBC के लिए 38 है ठीक है non-teaching staff के लिए अगर आप फिल करना चाते है सबसे पहले number of post जो है जो की पिसले वीडियो में भी मैंने आप लोगों को दिखाई थी Pharmacist की जो है 42 vacancy है Technical Assistant की जो है यहाँ पर 15 vacancy है Junior Radio Therapy Technician की जो है यहाँ पर 2 vacancy है उसके बाद जो है यहाँ पर Assistant Group 4 में Technical एक vacancy है 90 vacancy Sub Station Attendant की है जो की केवल Male Candidate के लिए Reserve है Assistant Electric Fitter की 53 है Junior District Staff Officer की 12 है Draftsman की 1 है Wireless Radio Operator की 1 है Scientific Assistant की 1 है Senior Laboratory Assistant की 3 है Junior Lab Assistant साथ है ठीक है इस तरीके से आप देख सकते हैं Nurse Grade A की 90 है Special Education Teacher की 22 है और भी आप देख सकते हैं जैसे Computer Lab IT Assistant के लिए अगर आप Form Fill करना चाहें 22 vacancy है Laboratory Attendant के लिए 37 है और Matron के लिए जो Female के लिए है 62 Wider के लिए vacancy 271 Senior Scientific Assistant Chemistry 5 vacancy है Electrical Overseas Sub Inspector की 8 vacancy है तो यह number of vacancy कितनी है यह सारी चीजे मैंने आप लोगों को बता दिया है पर्मानेंट गॉर्मेंट जॉब रहेगी गोनाने पर जूमेंट लोगों को का अभॉई सारी ओों किते धिस zor pe